Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए मिल्क पाउडर से बनने वाली बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी बताने वाली हूँ। सेम हलवाई जैसे बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही बनेंगे। बनाने में इसे ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, मिनटों में आप इसे तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई रख लिया है। कढ़ाई में हम डाल देते हैं एक चौथाई कप, आप देसी घी का भी यूज कर सकते हैं या फिर रिफाइंड ऑयल का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन आज मैं रिफाइंड ऑयल से बना रही हूँ। रिफाइंड ऑयल से बहुत ही शाइनिंग हमारी मिठाई बनती है फ्रेंड। अभी यहाँ पे देखिए मैंने आधा कप दूध ले लिया है फ्रेंड्स। तो आधा कप हम दूध डाल देते हैं, एक चौथाई कप हमारा ऑयल है और आधा कप दूध डाल दिए हैं। तो इसी मेजरमेंट से फ्रेंड मैं आधा कप चीनी डाल दे रही हूँ। तो जो मेजरमेंट से मैं बता रही हूँ फ्रेंड, इससे आपकी बहुत ही परफेक्ट अच्छी सी मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी। तो आधा कप जो दूध था वो बड़े वाले कप से फ्रेंड था, छोटे वाले कप से अगर मेजरमेंट्स करेंगे तो एक कप दूध था। और यहाँ पे देखिए चीनी आप अकॉर्डिंग ले सकते हैं, मीठा जितना पसंद करें। तो इसे अब अच्छे से उबाल आने देते हैं फ्रेंड। यहाँ पे देखिए अब ले लेते हैं हम मिल्क पाउडर। तो यहाँ पे देखिए मैंने फ्रेंड्स आधे कप वाले से लिया है, तो टोटल मिला के मैंने एक कप ही मिल्क पाउडर डाला है। तो यहाँ पे देखिए पहले थोड़ा थोड़ा डालते रहिए, एक साथ आप बिल्कुल मत डालिएगा। डालते डालते फ्रेंड अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो देख सकते हैं इसी तरह आपको अच्छे से मिक्स करते रहना है और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दीजिएगा, ज़्यादा हाई फ्लेम पे इसे अभी मत कीजिए। अच्छे से पहले अब इसी के अकॉर्डिंग मैंने एक कप दूध और ले लिया है फ्रेंड्स, मिल्क पाउडर ही। तो यहाँ पे देखिए अब इसी तरह डालना है। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड एक कप हमारा समझ लीजिए जो मिल्क पाउडर मैंने डाला था, तो दो कप मैंने मिल्क पाउडर लिया है, तो एक कप टोटल दूध लिया है। छोटे मेजरमेंट से आप अगर एडजस्टमेंट करेंगे तो तो जो भी मेजरमेंट से बता रही हूँ फ्रेंड, अगर इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपकी मिल्क पाउडर की मिठाई इतनी टेस्टी बनकर तैयार होगी फ्रेंड, शायद यहाँ से पहले आपने कभी ट्राई किया होगा, इतनी टेस्टी और डिलीशियस लगती है। तो यहाँ पे देखिए इसे अच्छे से हमें इसी तरह अच्छे से मिक्स करते रहना है। इसे फ्रेंड अच्छे से कुक करने में लगभग आठ से दस मिनट लग जाते हैं। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये पैन को अब छोड़ रहा है। इसी तरह हम मिक्स करते रहेंगे जब तक अच्छे से पैन से छोड़ने ना लगे। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से छोड़ दिया है। अब यहाँ पे देखिए काफ़ी अच्छे से तैयार हो गया फ्रेंड, पैन छोड़ने लगा है। तो इसे मैं निकाल लेती हूँ एक इसी प्लेट में। तो यहाँ पे देखिए मैंने प्लेट में अच्छे से इसे निकाल के रख लिया है फ्रेंड्स। अब इसे क्या करेंगे, थोड़ा सा ठंडा होने देंगे लगभग पाँच मिनट के लिए। इससे क्या होगा कि जब हम हाथों में लेंगे फ्रेंड तो हाथों में हमारे ज़्यादा चिपके ना, तो इसलिए उतना तक ठंडा कर सकते हैं, ज़्यादा इसे हमें बिल्कुल ठंडा नहीं करना है। यहाँ पे देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। मैंने थोड़ा हाथों में ऑयल लगा लिया है या फिर देसी घी लगा सकते हैं। उसी से आप अच्छे से जितना भी आपको पेड़ा शेप में चाहिए उसी से कम ज़्यादा जैसा आपको छोटा बड़ा शेप में चाहिए फिर उसी अकॉर्डिंग आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने मीडियम साइज़ का बहुत ही टेस्टी पेड़ा देखिए तैयार कर लिया। तो देख सकते हैं कितने टेस्टी दिख रहे हैं देखने में। तो चलिए इसे मैं प्लेट में रख लेती हूँ। तो देख सकते हैं फिर इसका लुक देखने में काफ़ी टेस्टी है। तो इसी तरह मैं दोबारा बना लेती हूँ फिर बहुत ही फटाफट बन के रेडी हो जाते हैं।
जब भी फ्रेंड आपका खाने का मन करे या फिर त्यौहार हो या फिर अचानक घर में मेहमान आ जाए तो आप इसे झटपट बनाकर इसी तरह रेडी कर सकते हैं। बहुत ही कम समय में आप इसे बनाकर रेडी कर लेंगे। इसे बनाने में फ्रेंड बिल्कुल भी झंझट नहीं लगता। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह तैयार कर लिया है। तो देख सकते हैं कितने टेस्टी हमारे बनकर रेडी हो गए हैं। इसी तरह मैं सबको फ्रेंड फटाफट बनाकर रेडी कर लेती हूँ। बहुत ही झटपट बनकर रेडी हो जाता है। अगर फ्रेंड मेरी वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। साथ ही कमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूलिए। ऐसे नए नए मैं फ्रेंड रेसिपी अलग अलग लेके आते रहती हूँ, तो आप मेरी रेसिपी को देखिए फ्रेंड, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से मैंने इसे तैयार कर लिया है। इसके ऊपर मैंने केसर के धागे लगा दिए हैं। इससे देखने में इसका लुक काफ़ी टेस्टी है। अगर फ्रेंड आपके पास केसर के धागे ना हो तो काजू बादाम पिस्ता जो भी आपको डेकोरेट करना हो आप आसानी से डेकोरेट कर सकते हैं। बिल्कुल परफेक्ट मिठाई बनकर रेडी हो जाती है। इसे बनाने में बिल्कुल बहुत ही कम समय का लगता है और बहुत झटपट बनकर रेडी हो जाती है फ्रेंड। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड, गारंटी से कह सकती हूँ कि आपको ये रेसिपी काफ़ी पसंद आएगी। तो फ्रेंड वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही इसी तरह मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो ज़रूर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड इसी तरह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching. Har Har Mahadev.